हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम देखने वाले हैं 12th English Maharashtra board का 1.8 Voyaging Towards Excellence, इसका Brainstorming Answers. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस, इसका जो समरी है वो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से जाकर देख सकते हो इस लेसन का समरी। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि Brainstorming में कौन से क्वेश्चंस हैं और उसके जो आंसर है वो कैसे हो सकते हैं। तो ये है आपका Brainstorming और सबसे पहला क्वेश्चन है ए वन, उसमें फर्स्ट है upbringing plays a very important role in shaping one's life, यानी कि हमारा जो अपब्रिंगिंग है फैमिली में, हमारे एनवायरनमेंट में, वो किस तरह से होता है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे फ्यूचर को डिसाइड करने में। तो इसमें आपको डिबेट करना है, दो ग्रुप बनाना है और एक ग्रुप जो है इस टॉपिक के फेवर में बोलेगा और एक ग्रुप इस टॉपिक के अगेंस्ट बोलेगा। तो कौन से पॉइंट्स हैं आप वो देख सकते हो। फेवर में क्या टॉपिक हो सकते हैं कि प्रोवाइड अ हेल्दी एटमॉस्फेयर, यानी कि अगर हमारे आसपास हेल्दी एटमॉस्फेयर रहेगा, अच्छा वातावरण, यानी कि लोग अच्छे रहेंगे, तो हमारा अपब्रिंगिंग अच्छे से होगा, हमारा फ्यूचर बढ़िया होगा। उसके बाद अगेंस्ट द टॉपिक, इसमें क्या कहा गया है कि achievers can be successful in any atmosphere, यानी कि जो कामयाब व्यक्ति होता है, जो कुछ करने वाला होता है, वो किसी भी माहौल में कर सकता है, उसे कुछ खास चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद फेवर में है मेक्स you confident, यानी कि अगर आपके पीछे किसी का सपोर्ट रहेगा, एनवायरनमेंट अच्छा रहेगा, लोग अच्छे रहेंगे, तो आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। एंड उसके बाद अगेंस्ट क्या हो सकता है कि they are self confident, reliant and dependent. तो अगेंस्ट में ये कहा गया है कि जो कुछ करने वाला व्यक्ति होता है, कामयाब व्यक्ति, वो सेल्फ कॉन्फिडेंट होता है, वो खुद से, खुद का काम खुद से करता है, वो खुद पे डिपेंड रहता है, उसे किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ऐसे कुछ टॉपिक हैं जिसके अकॉर्डिंग आप ग्रुप डिस्कशन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको खुद के पॉइंट्स भी कुछ लिखने हैं, जैसे कि इन फेवर ऑफ टॉपिक क्या है, it breed healthy thinking and imagination. Against the topic है examples of those who have, who have risen from humble background such as Doctor Baba Saheb Ambedkar और क्रिस्टियानो रोनाल्डो। उसके बाद इन फेवर में है offer better exposure and against में है confidence is an intrinsic quality. तो यही है, यहाँ पर आपको फेवर में कुछ टॉपिक बताने हैं अपने से और अगेंस्ट क्या हो सकते हैं वो बताने हैं। और अगेंस्ट है मतलब ये नहीं कि ये जो टॉपिक है, ये जो बात आपने कही है वो गलत होगा। तो यही यहाँ पर बताया गया है।
उसके बाद सेकंड है go through the text again and describe the second inning of the writer in your own words. तो आपको जो भी लेसन है वो पढ़ना है फिर से, और राइटर ने अपनी सेकेंड इनिंग के बारे में क्या बताया है वो लिखना है। तो सेकेंड इनिंग राइटर, राइटर की यानी कि उनका राइटिंग कैरियर, जब उन्होंने लिखना शुरू किया, कहानियाँ कविता लिखना शुरू किया। सबसे पहले वो क्या थे, एक केमिकल इंजीनियर थे। तो इंजीनियरिंग करने के बाद कुछ सालों तक कंपनियों में काम करने के बाद, बड़ी-बड़ी पोस्ट पे काम करने के बाद उनकी सेकेंड इनिंग चालू होती है, जिसमें वो राइटिंग करते हैं, अपना पैशन फॉलो करते हैं। तो यही यहाँ पर आपको लिखना है, उन्होंने मराठी राइटिंग की खास करके। उसके बाद ए टू में फर्स्ट क्वेश्चन है, read the text again and make a list of great Indian and foreign personalities who had great impact on Achyut Godbole during his childhood, one is done for you. तो achyut Godbole जो हमारे राइटर हैं इस लेसन के Voyaging Towards Excellence, इनके चाइल्डहुड में कौन सी खास पर्सनैलिटीज़ थी जिन्होंने इनके माइंड को इम्पेक्ट किया था, वो लिखना है। तो पोएट्स थे विंदा करंदीकर, यहाँ पर लिखा है। उसके बाद पोएट्स में देखो विंदा करंदीकर ये लिख कर दिया था, और दूसरे हैं एक मंगेश पड़गांवकर, उसके बाद वसंत बापट, और राइटर्स में है Keshav Sut Mardhekar, Charles Dickens, Thomas Hardy. Musician में है पंडित भीमसेन जोशी, पंडित जसराज, पंडित कुमार गंधर्व और मोजार्ट। उसके बाद ड्रामेटिस्ट में है शेक्सपियर एंड पेंटर्स में है वैन गोग एंड मिशेलेंजलो। तो यहाँ पर देखो ये आपके लेसन में दिया गया था, उन्होंने बताया था कि कौन सी ग्रेट पर्सनालिटीज़, कौन से राइटर म्यूजिशियन थे जिन्होंने उनकी थिंकिंग को इम्पेक्ट किया था, प्रभाव डाला था। उसके बाद सेकंड है find different technique use by writer to learn science and mathematics, one is done for you. तो राइटर ने बताया है कि वो कैसे खास तकनीक से, खास तरीके से साइंस और मैथ को सीखते थे। तो एक लिख कर दिया है कि the writer use to appreciate the inherent beauty of this subjects. उसके बाद तीन आपको लिखने हैं। तो सेकंड क्या हो सकता है, the writer use to solve the physics and mathematics problems of ninth standard when he was in seventh standard. तो हमारे जो राइटर थे जब वो सेवेंथ क्लास में थे तो नाइन्थ क्लास का फिजिक्स और मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करते थे, क्योंकि उन्हें वो सब्जेक्ट बहुत अच्छा लगता था। उसके बाद the writer try to find the most elegant way of solving a problem. उसके बाद the writer look beyond marks and develop a problem solving attitude. तो हमारे राइटर सिर्फ एग्ज़ाम में पास होने के लिए, अच्छे मार्क्स के लिए नहीं पढ़ते थे, बल्कि वो एक माइंड बनाना चाहते थे, अपने एटीट्यूड को प्रॉब्लम सॉल्विंग बनाना चाहते थे। तो ये यहाँ पर दिया है। उसके बाद थर्ड है the writer faced numerous problem while communicating in English because. तो यहाँ पर भी आपको लिखने हैं कि उन्हें मराठी से सीधा इंग्लिश स्विच करने में, इंग्लिश में बात करने में क्यों प्रॉब्लम हुई। उनका मदर टंग मराठी था तो इसलिए वहाँ पर उन्हें खास करके प्रॉब्लम हुई इंग्लिश में। यहाँ पर आपको देखो क्या क्या लिखना है।
He had his entire education in Marathi, तो उनका जो प्राइमरी एजुकेशन था वो पूरा मराठी में हुआ था। He will think in Marathi and translate awkwardly into English. वो अपने दिमाग में किसी भी बात को पहले सोचते मराठी में थे और उसे इंग्लिश में ऑकवर्डली यानी कि घबरा कर, डर कर ट्रांसलेट किया करते थे। इसलिए उनका जो वोकेबुलरी था वो बहुत कमज़ोर था, वो प्रोनाउंस नहीं कर पाते थे इंग्लिश के वर्ड को, एंड वर्ड का जो कंस्ट्रक्शन है, वर्ड फॉर्मेशन था उनका, वो बहुत ही कमज़ोर था। उसके बाद फोर्थ है the writer was completely stumped because his, तो वो बहुत ही एकदम चकित हो गए, कुछ कर नहीं पा रहे थे। जब शुरू शुरू में वो मुंबई आए थे, इंग्लिश में बात करना जब चालू किया था तो उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था, वो परेशान थे। क्यों? क्योंकि सबसे पहला है वोकेबुलरी वॉज वीक, उनका जो इंग्लिश वर्ड्स का नॉलेज है वो बहुत ही कम था। Spoken English was quite pathetic, pronunciation was terrible, construction of sentences was awkward. तो ये इसका आंसर है, नीचे लिखा हुआ है। इसके बाद अगला है read the text again and complete the sentences. तो due to writer pathetic English speaking style ही, तो कुछ आंसर लिखने हैं, तो तीन लाइंस लिखनी है। तो सबसे पहला आएगा he was feeling quite lonely in Mumbai in general and IIT in particular. तो मुंबई में हमारे जो राइटर हैं वो पढ़ने आए थे और मुंबई में भी वो आईआईटी में पढ़ने के लिए आए थे, तो उनका इंग्लिश इतना कुछ खास नहीं था और आईआईटी में बहुत ही अच्छे जो स्टूडेंट हैं वो ही आते हैं जिन्हें बहुत अच्छे से इंग्लिश आती है। लेकिन हमारे राइटर पूरी अपनी पढ़ाई मराठी में करके आए थे सीधे आईआईटी में, तो उन्हें बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा था। वो ऐसा सोच रहे थे कि मैं क्या यहाँ से वापस चल जाऊँ, मुझे इंग्लिश आ नहीं रही है। उसके बाद डेवलप एन इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, तो उन्हें खुद पर ऐसा लगा कि मैं बाकी लोगों से नीचे हूँ क्योंकि मुझे इंग्लिश नहीं आती है, उन्हें इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स ऐसा महसूस हुआ। के बाद wanted to run away from IIT and even Mumbai, तो वही मैंने कहा कि उन्हें इंग्लिश नहीं आता था, खुद को वो नीचा समझते थे बाकियों से, इसलिए वो क्या सोचते थे कि क्या मैं मुंबई से भाग जाऊं या फिर आईआईटी से भाग जाऊं वापस अपने गांव, अपने शहर। उसके बाद अगला है complete the following sentence, the writer wanted to achieve mastery in English because, तो यहाँ पर इसका आंसर देख सकते हो। उसके बाद फोर्थ है make a list of different steps that the writer undertook to improve his English. तो अपना इंग्लिश स्पीकिंग स्किल जो है राइटर का, उन्होंने कैसे इम्प्रूव किया, कौन-कौन से स्टेप्स को फॉलो किया, वो बताना है। तो सबसे पहले है he started reading English newspaper and novels. तो जो इंग्लिश न्यूज़पेपर था और नोवेल कहानियाँ थी वो उन्होंने वो सब पढ़ना चालू किया। अगला है ही स्टडीड एटिमोलॉजी। देखो एटिमोलॉजी यानी कि ऐसा साइंस होता है जिसमें बताया जाता है कि किसी भी वर्ड का जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ है। उसके बाद यहाँ पर दिए फोनेटिक्स दिया है। फोनेटिक्स में ये बताया जाता है कि किसी भी वर्ड का प्रोनाउंसिएशन कैसे किया जाता है। तो उन्होंने इन दो मेन चीज़ों को जानना चाहा, जानने की शुरुआत की। सबसे पहले तो वो वर्ड जो मेन है इंग्लिश का वो आया कहाँ से है, उसका ओरिजिन क्या है, और सेकंड उसका प्रोनाउंसिएशन कैसे होता है, कैसे उसे बोला जाता है। उसके बाद सी है, he will stand in front of mirror to practice speaking and will realise his mistake and correct those himself. तो उसके बाद वो सारे वर्ड को सीख कर मिरर के सामने बोलते थे और ख़ुद को एनालाइज करते थे, जो भी मिस्टेक आता था वो उसे करेक्ट करके फिर से बोलते थे। तो ये सब किया उन्होंने और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव किया। उसके बाद अगला है read the text again and describe the writer achievement after gaining mastery over the English language. तो इंग्लिश लैंग्वेज को जब वो बोलना बहुत अच्छे से सीख गए, उसके मास्टर हो गए, तब उन्होंने क्या क्या किया ये आपको बताना है। तो तीन लाइन से, सबसे पहला तो his fear for English disappear, तो उनका जो इंग्लिश को लेकर डर था बोलने को लेकर वो ख़त्म हो गया। उसके बाद he started feeling confident of speaking in English at length with anybody. तो वो इंग्लिश बोलने में बहुत ही कॉन्फिडेंट हो गए थे और उन्हें ऐसा विश्वास हो गया था कि मैं अब किसी से भी इंग्लिश में बात कर सकता हूँ। उसके बाद later in his career he could make presentation and negotiate deals all because of his improve English. तो इसका आंसर है। उसके बाद बी है go through the text again and complete the table comparing two different phases of life of writer as an MD और chief executive officer and an activist of Sarvodaya movement. तो हमारे जो राइटर थे, सबसे पहले तो उन्होंने अपना इंजीनियरिंग कंप्लीट किया और बहुत सालों तक वो बड़ी-बड़ी पोस्ट पर बड़ी-बड़ी कंपनियों में काम करते रहे। उसके बाद उनकी लाइफ का सेकेंड इनिंग चालू हुआ जिसमें उन्होंने राइटिंग किया और बहुत सारे काम किए, अपने पैशन को फॉलो किया। तो यही यहाँ पर बताना है कि जब वो एमडी थे, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हुआ करते थे बड़ी-बड़ी कंपनियों में, तब उनका लाइफ कैसा था और सेकेंड इनिंग में उनका लाइफ कैसा रहा। तो एक लिख कर दिया है, बाकी क्या लिख सकते हो। तो एमडी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सीईओ रहते हुए उन्होंने 23 साल तक बड़ी-बड़ी कंपनियों में काम किया, कंपनियों के हेड रहे। उसके बाद travel all over the globe around 150 times for business. तो इतने बड़े पोस्ट पर थे वो 23 सालों तक, इसलिए वो 150 बार से ज़्यादा दुनिया में अलग-अलग देशों में घूमते रहे बिजनेस के सिलसिले में। उसके बाद wrote 4 books of 500 to 700 pages each on information technology. तो हमारे राइटर ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पर, साइंस पर, कंप्यूटर्स पर 4 बुक्स लिखी 500 से 700 पेजेस की। उसके बाद एक्टिविस्ट ऑफ सर्वोदय मूवमेंट, तो जब वो वापस इंडिया आए, सर्वोदय मूवमेंट में एक्टिविस्ट थे, तब उनका क्या था रोल, कैसी लाइफ थी ये बताना है। तो पार्टिसिपेटेड इन पीसफुल सत्याग्रह, उसके बाद went to jail for 10 days, 10 दिनों तक वो जेल के लिए गए थे। एंड देन यहाँ पर है was jobless for a while and then did a low paid job. तो वो जॉबलेस थे क्योंकि वो कुछ बड़े पोस्ट पर नहीं थे, 10 दिन तक जेल में थे, इसलिए उनके पास कोई जॉब नहीं था आगे, इसलिए उन्होंने लो पेमेंट वाला जॉब शुरू किया। तो ये सब यहाँ पर आपको लिखना था। उसके बाद आगे है complete the web highlighting the various opportunities you gain due to your good English speaking skills. तो यहाँ पर ये दिया है, आप चाहे तो कुछ अलग भी लिख सकते हो अपने से अगर कुछ आपको पता है तो। एंड उसके बाद देखो क्या क्वेश्चन है, डिस्क्राइब सिचुएशन और incidents when you felt embarrassed for your lack of knowledge of a particular subject और incompetence in speaking, speaking English fluency. तो यहाँ पर देखो क्या बताना है आपको, कुछ ऐसे मोमेंट के बारे में बताना है जब आप इंग्लिश ना बोल पाने के कारण शर्मिंदगी का सामना किए हो, उसका एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा हो। तो आप ए लिख सकते हो आंसर या फिर कुछ भी लिख सकते हो। उसके बाद ए थ्री में फर्स्ट है fill in the blank selecting the correct phrase for the alternative given. तो यहाँ पर इसका आंसर देख लो, ये है सबसे पहले A B C D and इसके बाद E F G H. Guys ये जो पीडीएफ है इसका लिंक आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा, पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन है, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद ए है आई जे एंड उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, यहाँ पर देख सकते हो, read the text again and find out all the words related to game of cricket, list two meaning of each one is done for you. तो यहाँ पर देखो आपको लेसन पढ़ना है और क्रिकेट इस खेल से रिलेटेड कौन-कौन से वर्ड दिए गए हैं उनका मीनिंग इन जनरल लिखना है और क्रिकेट में क्या मीनिंग होता है वो लिखना है। तो सबसे पहला सेकंड इनिंग दिया है, तो इन जनरल लाइफ में सेकंड इनिंग मतलब होता है कि आप रिटायरमेंट के बाद क्या काम करते हो, रिटायरमेंट के बाद आपकी लाइफ कैसी रहती है, उसको सेकंड इनिंग कहा जाता है, लाइफ की दूसरी पारी कहा जाता है। और क्रिकेट में सेकंड इनिंग का मतलब क्या होता है ये तो आपको पता ही होगा। टेस्ट मैच में खास करके जब कोई टीम एक बार बैटिंग करती है और दूसरी बार फिर से बैटिंग करने आती है तो वो उसकी सेकंड इनिंग या हिंदी में कहे तो दूसरी पारी होती है। उसके बाद स्कोरिंग है, रन है एंड लेंथ है, इसका भी आप देख सकते हो आंसर। उसके बाद थर्ड है go through the text to find the antonym of the words given in the grid and fill the boxes, one is done for you. तो यहाँ पर देखो ये कुछ वर्ड दिए गए हैं, इसका आपको एंटोनिम लिख कर, एंटोनिम ढूंढ कर इन पजल में बॉक्सेस में लिखना है। एक आपको दिया गया है जैसे कि अनलकी, अनलकी का लकी अपोजिट वर्ड दिया हुआ है। उसके बाद सेकंड सॉल्यूशन का यहाँ पर लिखना है। उसके बाद थर्ड ट्रस्ट, ट्रस्ट का यहाँ पर लिखना है एंड बाकी जो फोर्थ में वर्ड है उसका ऐसे ऐसे आपको लिखना है, उसका एंटोनिम यानी कि अपोजिट वर्ड।
तो कैसे हो सकते हैं इसके आंसर? लकी तो आपको पहले से दिया था, उसके बाद यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाएगा सेकंड, उसके बाद डाउट आएगा, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो डिफिडेंट आएगा, उसके बाद बेसिक एंड लास्ट में मास्टर। तो ये रहेगा ऐसा आंसर। उसके बाद ए फोर दिया है, ग्रामर के क्वेश्चन है, फटाक से इसे आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पर do as directed है, ये भी आप देख सकते हो कि क्या करना है। इस ब्रैकेट में बताया गया है कि क्या करना है, तो आपको रिमूव करना है बट और एक नया सेंटेंस बनाना है। उसके बाद यहाँ पर रिमूव डेट करना है और एक सेंटेंस बनाना है। तो ये रहे इसके आंसर। उसके बाद ए फाइव है, flyer is a small piece of paper intended for wide distribution at a public place, hand out to individual और सेंड थ्रू मेल और पोस्ट। उसके बाद it is used for advertising an event, program, drive और प्रोडक्ट। तो फ्लायर या फिर जिसे पैम्फलेट भी कह सकते हैं, एक कागज़ होता है जिस पे इंफॉर्मेशन होता है किसी चीज़ के बारे में, किसी प्रोडक्ट के बारे में, किसी कंपनी के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में उसमें इंफॉर्मेशन होता है, जिसे पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, बांटा जाता है, ताकि सबको उस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन हो, पता चले। तो यहाँ पर एक एग्जांपल दिया है फ्लायर का, admission open new art science and commerce college new Delhi. तो यहाँ पर एक कॉलेज का फ्लायर है, पैम्फलेट है। इसी तरह आपको अलग-अलग टॉपिक पर बनाना है। आपको किस पे बनाना है? योगा क्लास का एक फ्लायर, ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम का, क्लीनलीनेस ड्राइव का, उसके बाद लेबर चाइल्ड का एक फ्लायर बनाना है, उसके बाद टोबैको और अल्कोहल का यूज़ ना करो, ऐसा एक फ्लायर, एक पैम्फलेट बनाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एग्जाम्पल के लिए और अपने हिसाब से बना सकते हो। तो सबसे पहले योगा क्लास का है, इसमें सब कुछ बताया गया है, लोकेशन, टाइम वगैरह, कॉन्टैक्ट नंबर, फीचर क्या खासियत है वहाँ पर, ये सब बताया गया है। तो ये रहा आपका योगा क्लास का पैम्फलेट फ्लायर। उसके बाद ट्री प्लांटेशन ड्राइव का फ्लायर कैसे हो सकता है, ये यहाँ पर देख लो। इसमें एक स्लोगन दिया है, डेट दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, वेबसाइट वगैरह दिया है। तो ऐसा होना चाहिए मेन इन्फॉर्मेशन आपके फ्लायर में। उसके बाद क्लीनलीनेस ड्राइव, यहाँ पर देख सकते हो क्या बताया गया है, लोकेशन है और एड्रेस वगैरह है, डेट है, जो कि इम्पोर्टेंट होता है। उसके बाद चाइल्ड लेबर को एंड करो, उसका फ्लायर कैसे हो सकता है यहाँ पर देख लो। उसके बाद टोबैको एंड अल्कोहल ना यूज़ करें, इसका फ्लायर देख लो, say no to alcohol, smoking and drugs, ये कुछ सैम्पल फ्लायर है।
उसके बाद लास्ट में क्या बताया गया है ए सिक्स में यहाँ पर, तो हमारे जो राइटर हैं achyut Godbole, उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी हैं। यहाँ पर बोला गया है कि कोई भी दो बुक पढ़ो और उसका समरी लिखो, समरी बताओ। तो यहाँ पर दो बुक उनकी कोई भी आप पढ़ सकते हो अगर पढ़ना होगा तो। ये सारे क्वेश्चन बस थोड़ी एक्टिविटी के लिए दिए होते हैं लास्ट में, तो जिसमें से उनकी दो बुक्स हैं, देख सकते हो। achyut Godbole का सबसे पहला है मुसाफिर और दूसरा है प्रवास। तो यही था आज का आपका वीडियो Brainstorming के आंसर। ये पीडीएफ आपको हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो अपने डाउट पूछने के लिए, अपने सवाल पूछने के लिए। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।